तोड़ी इसी मुश्किल हुई हमें पता ही था कि मेडिकल रिपोर्ट भी यहां पे चाहिए पर जैसे महराणी कुईन्स वाला आज उनसा को लाइप स्टाइल है बेल करो अथो प्लीनिक वाला आज ने नेस्टोप ओपन मिल जाए तो जैसे नेस्टोप पूंचे आज अस्तामलेकूम कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं आप सब खेरियत से होंगे यह जहाज गुजर ले फिर बोलती हूं आज हम सुबा सुबा तकरीबन साड़े साथ बचे का टाइम है और शदीद धूप निकली वी है सिरियसली आज मुझे पता चल रहा है कि दुबई में तो बीबी गर्मी है शदीद गर्मी है थोड़ी भी गर्मी निया शदीद गर्मी है तो खेर मैटर यह था सुबा सुबा उठने की वज़ा यह थी कि आज है मेरे फिंगर प्रिंट्स उनके लिए मुझे जाना है तो बस चल पड़े हैं हम अपनी मंजिल की तरफ जिस एरिया में हमें ना वहाँ पे टैक्सी बहुत लेट मिलती है वैसे तो पूरे दुबई में जल्दी टैक्सी मिल जाती है लेकिन जिस एरिया में हमें महाँ पे थोड़ी लेट मिलती है टोरिस स्पाट है तो जिनने बुकी होती है उन्हीं की जल्दी आती है तो काफी काफी देर वेट करना पड़ता है और मेरी टाइमिंग सुबा सवा आठ बजे की थी तो हम लेट होना फोर्ड नहीं कर सकते थे वैसे तो कोई मसला नहीं होता कोई दिक्कत नहीं होती लेकिन टाइम पर पहुंच जाएं तो यहीं बेटर है तो अब हम लोगों ने दोड लगाई वी है वो सामने एक विल्डिंग नजर आ रही है ना आपको उदर जाना है हम लोगों ने और चल रहे हैं और मज़े की बात आपको बताओं मेरे शेड्स घार रहे गए हैं और मेरी आंके धूप में खुली नहीं रही हमें आदत ही नहीं है धूप में फिरने की तो आप फिरना पड़ है इसको कहते हैं परदेश तो बागी बाते अब मैं आपसे वहां पर पहुंच के करती हूँ आपको अपना रूट भी दिखाती हूँ यह मैप लगावा था रोट पे यह देखें यहां पर लिखा हूँ है ना 128 यहां से हम लोग उन्हें चलना शुरू किया तो अरब हम 122 पे आगे हैं और यह सारे एरियास जोंसे ना ऐसे करीब करीब में मतलब वाकिंग डिस्टेंस पे थोड़ा ज्यादा वाक करना पड़त अब पहुंच जाते हैं यहे जी बिल्डिंग हम पहुंच गए हैं इस बिल्डिंग में अंदर वीडियो बना सकती हैं या नी बना सकते हैं पहले मेरे साथ ना दो बार इस तरह हो चुक है मैं एरपोर्ट पे वीडियो बना रही थी तो गाड मुझे आके कहता है मैदम दोन दूदी सियर मीन्स के मैदम यहां पे ना करें वीडियो ना बनाएं यहां से बाहर निकलके वीडियो बनाएं अंदर ना बनाएं तो यहां पे अंदर पता नी बिनान देते हैं कर नी तो बरहल हम पहुंच दो गए हैं और पहुंचे पी टाइम पे आप हमारी बोहादरी चेक करें अभी 8 पजने में पांच मिन्ट रहते हैं पहुंचके हैं यह जी सेंटर यहां पे भी हम वेटिंग में बैठके हैं यहां पे उनको मेडिकल रिपोर्ट भी चाहिए थी जो बाय हैंड हमारे पास नहीं थी उसका प्रिंट नहीं था तो मुबाइल में थी तो फिर हम लोगं पर थोड़ी सी मुश्किल हुई हमने पताएंगा था कि, ताब एस दिल्पार्भ घरणी को मैदिकल रिपोर्ट विहाँ पर चाहिए, जब कास की दफारइज थे तब मैडिकल रिपोर्ट परमोगेए, पृर हम लोगर तोड़ी सी परेशानी मैंदे अन्य हेलिकॉप्टर के थुरूब लोग ला सकते हैं दुबई में फेसिल्टिस बहुत जाते हैं बहुत जबर्जस यहां के मामलात हैं यह बहुत हैं बनाया है पेशेंट्स के लिए तो बस हम लोगों को अंदर सही शुकर अलहम दुलिल्ला गारी भी मिल गई थी हमें अब वापस करते हो तो हम ना थकना शुरू हो गए हैं दिल का रहा है बस जल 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 दी हमारा कोई सबब बने और हम जाए जो एक प्रॉपर रुटीन होती है घर की टाइन पर उठो उटके ब्रेक फास्ट बनाओ लांज के बारे में सोचो हाउस क्लीनिंग करो हम लेडिस के ना यह बैट के करने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी तो हम लोगो न omla ka छॉल जाते नहीं भॉक हम सारी राता नहीं शुट सारी रात नहीं सोग तो इस दिल कहता था जल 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 कुछ कहए और बर्दा बर्स था सानन और साथ में गोबी यहा रहा है जड़ा की लाच लएन पर् आप राठा देखें कि आप 2 ली आते हमारे लिए 2 ली ली आप हो जाने थे अब ये तीन है तो ये वेस्ट हो जाएंगे साथ हम लोग उने चाय भी मगवाली थी किचन वगरा तो है नहीं जाहरे आप होटल में हैं अच्छा कुछ लोग तो इंजुए करते हैं ऐसे महरानी करो तो प्लीनिक वाला आ जाता है बेल करो तो फूड आ जाता है कुछ लोग इंजुए करते हैं लेकिन में उन में से नहीं हूँ एक फास के बाद हम लोग सोगे थे थोड़ी सी वाप कर गे उठिक के अपना समान हम लोग उने सारा सेट्रिल किया जहां पर आप रह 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 तब भी मैंने कुछ चीज़ें ट्राइ की थी अच्छी थी उसके पास जब थ्री मन्स रह गई हूं तब भी मैंने बहुत कुछ ट्राइ किया था अच्छा था तो अब मुझे पता चला था कि यहां पे एक चरगा मिल रहा है जिस पे ओफर चल रही है जो बहुत मज़ेक है अब वह हम ट्राइ करने जा रहे हैं तो वह हमारे होटल के पास ही है बस वोक करते करते जाएंगे जितना हम लेट हो गए है ना अब बस यह दुआ करें नैस्टोग ओपन मिल जाए तो जैसे नैस्टोग पहुंचे आदी चीज़ें ख्लोज हो चुकी थी और आदी चीज़ में और अच्छा खाना यहां पर मिल जाता है तो यह देखिए ओफर्स कितनी जपरदस्त हैं अगर आप लोग दुबई से हैं तो आप ट्राइ कर सकते हैं स्पेशल चिकन के लिए गये थे जिसका हम लोगों ने सुना था कि बहुत मज़ग है लाजमी ट्राइ करें तो यह 10 10.99 दिरम में तंदूरी माला बारी फ्लेवर चिकन में जो हम ट्राइ करने आए हैं बस अफकास ने ओर दिया है यह देखें यह यहां से डिफरेंट डिफरेंट चीजे मिलती है अच्छा आप जिस भी नेशनालिटी के हो ना आपको यहां से आपकी नेशनालिटी से रेटे सब्सक्राइं बहुत अच्छी लग फिसके अलावा इस तरह हमका different different खाना था और इनका कलर इतना तहर था पता नीकुई कोई कजर एक्स्टा कलर इनने आड किया वा था या क्या था लेकिन नहीं देख नहीं दिल कर रहा था कि यह भी ट्राइ कर ले यह भी ट्राइद गर यहां से मिलेगा इंडियन पाकिस्तानी देसी चाइने थाइ जिस तरह कभी आपको फूट पसंद है वह आपको यहां से कंफर्म मिल जाएगा अबसे बढ़के बात यह थी कि इनकी जो प्राइस थी बहुत अच्छी थी बहुत रिजनेबल प्राइस थी हम लोग उनको चिकन 10 10.99 में मिल है वैसे अगर आप रो चिकन लेते हैं तो वह भी तक्रीम इतने का ही होता है तो बस यह देखें यह इनका फूट कोड था जो आदा विरान है आदा अबाद है क्योंके ताइम बिलकुल फिनिश हो गया था और हम लोगों ने ओर्डर किया था बर्गर शामीर के क्योंके शामीर जुन्स है वो ना राइस खाता है ना चिकन खाता है तो बर्गर शामीर के लिए पाक में यह मिल जाते हैं इसमें आपको दो बन मिल जाते हैं और साथ त्री पीसिस चिकन के मिल जाते हैं और यह बर्गर का कलर आप चेक करें लग रहा है ना देखने में भी अगर लग रहा है तो जलने से चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और आप लोग के कमेंट्स आजकल मुझे थोड़े कम रेसीव और जल जादा जादा कमेंट्स किया करें दिल की बातें करनेनी चाहिए अच्छा लगता है यह हम लोग का टोटल फूड था यह हमारा डिनर था ब्रेक वास आप देख चुके हैं डिनर यह था लंच में हम लोगोंने असल में लोगोंने बुख लेट किया था हम लोग उठे लेट थे तो बस हलका फुलका हम लोगोंने खाया था तो वैसे यह डिनर हम लोगोंने सही तरीके से किया तो एसे जो इसे मैंने भी तक ट्राइ नी किया लेकिन मज़े के शामीब की तभीया थोड़ी सी गड़बड़ है बड़ी स्लोमोशन में वह खा रहा तो उसने देखे किस तरह गाना शुरू कर दिया बस बच्छरी ना बात को अपने हसाब से वो कर ले लिए जुरूर से बड़ी बड़ी किस्तानी कम्यूनिटी की तो मोजे हैं उनके लिए तो यहां पर बहुत कुछ था रजा यहां पर वो मौति चूर के लड़ू भी थे के यूँ मेजिन आप नेस्टों से मौति चूर के लड़ू भी लेके खा सकते हैं यह देखे कि इस तरह की मठाईया है यह सारी हमारे पक किसान तो यह कि आना तो वहां से इस तरह की मठाईया मिलती है तो बहुत जबर्दस्ता मुझे तो बहुत अच्छा लगा हास और पर प्राइस मैं काफी दिनों से बाहर से खा रही हूं लेकिन अगर कंपेर किया जाए ना बाहर से और यहां के नेस्टों के फूड तो नेस झाल